आप सभी को नमस्कार। आज 21 मई का जो दिल्ली का vaccination bulletin है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। कल यानी 20 मई को टोटल 77,438 वैक्सीन की डोजेज एडमिनिस्टर हुई। ये नॉर्मली जितनी वैक्सीन की डोजेज एडमिनिस्टर होती हैं उससे कम है और उसके दो रीजंस हैं। एक, जैसा हमने आपसे पहले भी शेयर किया है कि कोविशील्ड की वैक्सीनेशन में गैप पड़ने की वजह से सेकेंड डोज अब कम एडमिनिस्टर हो रही है। दूसरी बात, 18 टू 44 की जो वैक्सीनेशन का सप्लाई है ये अलग-अलग जगह पे अब समाप्त हो रहा है। इसकी वजह से अलग-अलग वैक्सीनेशन सेंटर्स दिल्ली के हिस्सों में अब बंद हो रहे हैं। तो कल टोटल 77,438 डोसेज वैक्सीन की एडमिनिस्टर हुई। इसके साथ अब दिल्ली का टोटल जो वैक्सीन की डोजेज एडमिनिस्टर हुई हैं वो हो गया है 49,70,995 और 11,23,011 लोग ऐसे हैं जिनको वैक्सीन की दोनों डोजेस मिल चुकी हैं। दिल्ली में अभी फोर नाइन्टी नाइन लोकेशंस पे सिक्स सिक्सटी वन सेंटर्स चल रहे हैं फॉर 45 प्लस फ्रंटलाइन वर्कर्स और हेल्थ केयर वर्कर्स। 45 प्लस के सेगमेंट के लिए हमने बहुत सारे वॉक इन सेंटर्स बनाए हैं और हम आपसे भी अपील करेंगे कि जिन जिन लोगों को भी आप जानते हैं जो 45 प्लस हैं, जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाया है, वो ज़रूर इन वॉक इन सेंटर्स पे जाएं। लेकिन आज के दिन में जो हमारी कैपेसिटी है 18 टू 44 की वैक्सीनेशन की, वो बहुत घट गई है क्योंकि अब हमारे पास सप्लाई बहुत कम है। तो जब हमने 18 टू 44 की वैक्सीनेशन शुरू की थी तो वो 99 स्कूल्स में 368 साइट्स पे चल रही थी। कोवैक्सीन की सप्लाई ख़त्म होने के बाद और कोविशील्ड की भी सप्लाई अब तकरीबन ख़त्म हो गई है। अब हमारे पास वैक्सीन जो 18 टू 44 के लिए आज एडमिनिस्टर हो रही है वो सिर्फ 46 स्कूल्स में 133 साइट्स पे हो रही है। इसका मतलब कि पिछले एक हफ्ते में 235 वैक्सीनेशन साइट्स 18 टू 44 के लिए हमें बंद करनी पड़ी हैं। जहां तक स्टॉक पोजीशन की बात है, अभी तक 45 प्लस के लिए जो हमें टोटल वैक्सीनेशन का स्टॉक मिला है that is 45,94,250, जिसमें से 43,40,540 यूज हो चुका है और 2,53,710 आज भी अवेलेबल है। इसका मतलब ये हुआ कि कोवैक्सीन का स्टॉक तो वैसे भी हमारे पास काफ़ी कम सप्लाई में ही है। अभी जो कोवैक्सीन का स्टॉक है उसे यूज़ किया जा रहा है सिर्फ लोगों को सेकेंड डोज वैक्सीन की देने के लिए, क्योंकि बहुत लिमिटेड सप्लाई में 45 प्लस के लिए भी कोवैक्सीन है। तो कोवैक्सीन का स्टॉक हम मानेंगे कि नॉर्मल जिस रेट पे वैक्सीनेशन होती है उसके हिसाब से एक दिन से भी कम स्टॉक अवेलेबल है। और कोविशील्ड का 45 प्लस के लिए हमारे पास तकरीबन 8 दिन का स्टॉक अवेलेबल है।
18 टू 44 के लिए हमारे पास अभी तक टोटल वैक्सीनेशन की सप्लाई 8,17,690 आई है, जिसमें से 7,75,310 यूज़ हो चुकी है। अब सिर्फ मात्र 42,380 वैक्सीन की डोजेज अवेलेबल थी आज सुबह तक, जिसमें से 3,000 कोवैक्सीन की और 39,000 के करीब कोविशील्ड की डोजेज अवेलेबल थी। लेकिन अगर आज की वैक्सीनेशन ख़त्म होने के बाद हम ये मान लें कि कोविशील्ड की भी सप्लाई तकरीबन तकरीबन समाप्त हो जाएगी, कोवैक्सीन का तो ज़ीरो डेज का स्टॉक है ही, कोविशील्ड का भी एक दिन से कम स्टॉक है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि कई सारे सेंटर्स जो आज ऑपरेशनल थे, जो 133 साइट्स पे आज वैक्सीनेशन लग रहा था, उसमें से भी तकरीबन ज़्यादातर साइट्स कल बंद हो जाएंगी। तो कल के बाद दिल्ली में 18 टू 44 की जो वैक्सीनेशन ड्राइव है उसे हमें टेम्परेरीली बंद करना पड़ेगा। और ये काफ़ी दुख की बात है और चिंता की भी बात है। इसलिए चिंता की बात है क्योंकि जो कोविड की ये सेकेंड वेव आई है, इसमें यंग लोगों पर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ा है। केसेस भी बहुत हुए हैं और डेथ्स भी काफ़ी हुई हैं। और ये ऐसा एज ग्रुप है जो वैक्सीन लगवाना चाहता है, सामने आ रहा है, कोविन पे अपने आप को रजिस्टर कर रहा है। इसलिए हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट से अपील है कि जल्द से जल्द दिल्ली को वैक्सीन का स्टॉक अवेलेबल करवाएं, वरना मंडे से दिल्ली में 18 टू 44 के एज ग्रुप की वैक्सीनेशन हमें टेम्पररी तौर पे बंद करनी पड़ेगी।